पच्चन केट्स अच्छे और सस्ते आम आ जाए मार्किट में फिर चलेंगे मम्मी की बात सुनकर नराज गट्टू चिंकी रोने लगे एक दिन गट्टू चिंकी हरी के घर खेल रहे थे तभी हरी की मम्मी ट्रे में कुछ बाउल्स लेकर आई आंटी आप क्या लाई हो? तुम्हारे लिए आम रस लाई हूँ आम का नाम सुनते ही गट्टू चिंकी के मुँ में पानी आ गया दोनोंने आम रस उठाया और देखते ही देखते सारा आम रस सुरू करके पी गए अरे आराम से लगता है तुम लोगोंने अभी तक आम नहीं खाए हाँ आंटी, ममे पापा तो आम लाने का नाम ही नहीं ले रहे है अरे हम भी कहा मार्किट से लाए है हरी के दादा दादी जी ने भेजे है गाउं से देशी आम है मार्किट में तो बढ़ा चड़ा कर आम बेचे जा रहे है उपर से कौन कौन सा पाउडर डाल कर पकाते है हमें क्या पता? इसलिए हम हर साल गाउं से ही आम मंगाते है आंटी, हमारे मामा जी के यहां भी आमों का बड़ा सा बागी चाहे हम गर्मियों की छुटियों में ननिहाल चाकर कोब आम चुशते है पता नहीं, इस साल जाने का मौका मिलेगा भी या नहीं? इधर डोर बिल बजी, तो मम्मी ने दर्वाजा खुला बाहर एक आदमी काफे सारी पेटियों के साथ खड़ा था मैडम, मैं आमके डिलिवरी दिने आया हूँ ये सुनकर मम्मी पापा दोनों चौक गए अरे, हमने तो आम नहीं मंगवाए थे मैडम, मैं जननत फ्रूट मार्केट सा आया हूँ हमने आपके माई के जाकर आपके भईया सासे आम खरी दे थे उन्होंने आमों की कुछ पेटी आपके घर पहुंचाने को कहा था वो ही आपके माई के वाले आम डिलिवर करने आया हूँ ये सुनकर मम्मी पापा खुश हो गए अरे वावा, गट्टू जिंकी के मामा ने आम भेजे है मतलब अब गट्टू जिंकी को कोई नहीं रोक सकता ऐसे कैसे? एक साथ इतने सारे आम देखेंगे तो सारी पेटिया एक दिन में खाली कर देंगे और फिर बिमार पड़ जाएंगे ऐसा करते हैं, ये आम की पेटिया स्टोर रूम में छिपा देते हैं फिर क्या? डिलेवरी बॉय की मदद से सारे आम स्टोर रूम में रखे गए थोड़ी देर बाद गट्टू चिंकी घहर आए कितना मीठा था ना आमरस हाँ, बहुत मीठा था कुछ भी हो, आज पापा को मार्किट ले करी जाएंगे गट्टू ऐसा बोल ही रहा था कि अचानक रुख गया और जोर-जोर से कुछ सुंगने लगा क्या हुआ? ऐसा क्यों कर रहे हो? एक मिनट, आम की महक? हमारे गर में आम की महक आ रही है कुछ भी, मुझे तो नहीं आ रही मेरी नाव मुझे कभी धोका नहीं देती जरूर हमारे घर में आम चिपाए गए है तुम कर देखो चिंकी ने एक गहरी सास अंदर खीची तो साथ साथ आम की महक भी अंदर चली गई हाँ, मैं भी आम की महक महसूस कर रही हूँ चलो, सुंगते हुए पता लगाते हैं कि पम्मी पापा ने हम कहाँ चिपाए है फिर क्या, महक सुंगते सुंगते दोनों घर में आम ढोणने लगे और महक के साथ साथ स्टोर रूम के दरवाजे तक पहुँच गय ओ, तो आम स्टोर रूम में कैद है चिंकी जाओ, स्टोर रूम के चावी लेकर आओ चिंकी भागते हुई गई और चावी लेकर आई फिर स्टोर रूम का दरवाजा खोला गया और नजारा देखकर दोनों की आखे फटी की फटी रह गई रूम में आम की काफे सारी पेटिया रखी थी आमों की महक से पता चलता है कि आम मामा जी के खेट से आए है हम सारे आम चट ना कर जाए इसलिए मम्मी ने आम यहाँ चिपाए है शेर के मूँ को आम रस लग चुका है चिंकी अब उसे कोई नहीं रोख सकता फिर क्या गट्टो चिंकी ने आम की एक एक पेटी खोली और देखते देखते खाली कर दी शाम के समय मम्मी ने इस टोर रूम का दरवाजा खोला अब बच्चों को दो आम काट कर खिलाती हूँ तभी मम्मी ने देखा कि आम की दो पेटिया बिलकुल खाली है अरे ये दो पेटिया आम कहा गायब हो गए मम्मी भागती हुई हॉल में आई गट्टो चिंकी सच सच बोलो तुमने आम चुडा कर खाए ना अरे क्या हुआ दो पेटिया आम गायब है क्या मम्मी आप हमें थोड़ी पता है कि आम स्टोर रूम में है और है भी तो चुए खा गए होंगे आमने थोड़ी खाए है तभी मम्मी का ध्यान गट्टो चिंकी के कपलों पर पड़ा दोनों के कपलों पर आम रसके दाग धपे थे यह देखकर मम्मी मुस्कुराते हुए बोली हाँ आम तो चुओने खाए है और वो दो चुए मेरे सामने खड़े है और वो चुए कपड़े भी पहनते है यह सुनकर गट्टो चिंकी ने एक दुसरे की तरफ देखा और फिर अपने अपने कपड़े नोटीस किये और आम रसके दाग देखकर दोनों शर्मिंदा होकर बोले मम्मी की यह बात सुनकर पापा के साथ साथ गट्टो चिंकी भी हसने लगे गट्टो चिंकी का ननिहाल गर्मियों की छुटिया चल रही थी गट्टो चिंकी दिन भर सोसाइटी के बच्चों के साथ खेल कुद करते थे एक शाम दुनों बाहर से खेल कर हॉल के अंदर आए हॉल में मम्मी काफी खूश होकर पापा से बाते कर रही थी मम्मी क्या बात है आप इतना मुस्कुरा क्यों रही हो बात ही ऐसी है तुम्हारी नानी का कॉल आया था उन्होंने बुलाया है कल हम सब नाना नानी के घर जा रहे हैं ये सुनकर तो गट्टू चिंकी की खुशी आस्मान छुगई ये चलो पैकिंग शुरू कर देते हैं नाना नानी के गाउ जाते हैं और इंजॉय करते हैं फिर क्या दूसरे दिन सुभा जल्दी ट्रेन का सफर करते हुए गट्टू चिंकी मम्मी पापा और काफी सारे समान के साथ नाना नानी के गाउ निकल पड़े गट्टू चिंकी का ननिहाल काफी खुपसूरत और छोटा सा गाउ था जहां सब खेती बाड़ी करते थे और प्यार से रहते थे नाना नानी का घर भी काफी खुपसूरत और मज़ेदार था गट्टू चिंकी जैसे ही नाना नानी के घर पहुँचे तो उनके स्वागत के लिए मामा मामी, नाना नानी और मौसा मौसी तयार खड़े थे इस प्रकार सारे लोग प्यारे प्यारे गट्टू चिंकी को पास बुला कर प्यार करना चाहते थे, लेकिन गट्टू चिंकी किसी के पास नहीं गए। वो सीधा अपने नाना नानी के पास जाकर उनसे लिपट गए फिर मोहाथ धोकर खास नाना नानी की बनाई हुई स्वादिश्ट खाना खाकर गट्टु चिंकी ने थोड़ी देर आराम की और फिर दोनों अपने ननिहाल का मज़ा लूटने के लिए तयार हो गए मामी की बनाई हुई इमली का पना पीकर तो गट्टु चिंकी एक दम तरो ताजा हो गए मौसी जी ने आम के पेड़ पर बड़ा सा जूला टंगाया था गट्टू चिंकी जूले पर बैठ गय और जूला जूलते जूलते हवा में बाते करने लगे मौसा जी ने आम की कच्ची केरिया पेड़ से उतारी और मौसी ने मिर्च मसाला लगा कर गट्टू चिंकी के सामने रख दी कैरिया देखकर गट्टू चिंकी के मुँँ में पानी आ गया और देखते देखते उन्होंने सारी कैरिया चट कर दी साड़ी चार बुजे धूप कम हुई तो गट्टू चिंकी मामा जी के साथ खीत की तरफ निकल पड़े खीत काफी हरा भरा और प्रसन्य था गाय, बैल और भैस बच्छडे दोनों को टुकुर टुकुर देख रहे थे मामा जी के साथ साथ गट्टू चिंकी ने सारे जान्वरों को घास डाली और बच्छडे के साथ खूब मस्ती की और सेलफी भी निकाली बाद में मामा जी ने गाय और भैसो का दूद निकाला और ताजा ताजा दूद गट्टू चिंकी को पिलाया वाँ मामा जी मज़ा आ गया शाम होते होते गट्टू चिंकी मामा जी के साथ घर चले आए और नाना जी के साथ वक्त बिताने लगे चलो गट्टू चिंकी मैं तुम लोगों को गाउं घुमा लाता हूं और अपने दोस्तों से भी मिलवाता हूं फिर शाम के समय गट्टू चिंकी नाना जी के साथ गाउं घुमने निकल पड़े और नाना जी के दोस्तों से भी मिले अरे राम राओ ये मेरे नाती है शहर से आए है नमस्ते हाई कैसे हैं आप सब इस प्रकार गट्टू चिंकी ने कुछ दिर बाते की फिर गाउं के बच्चों के साथ खेल कुद की और रात हो गई फिर गट्टू चिंकी नाना जी के साथ रात के खाने के लिए घर लोटाए बच्चो तुम्हारा मन पसंद खाना बनाया है मामी और मैंने मिलकर नानी जी मैं आपके हाँ से खाऊंगा नानी मुझे भी खिलाओ ना ये सुनकर नानी जी हसने लगी ठीक है ठीक है मैं तुम दोनों को अपने हाथ से खिलाती हूँ फिर क्या गट्टु चिंकी ने नानी के हाथ से पीट भर खाना खाया खाना खाने के बाद सब लोग सोने की तयारी करने लगे और अचानक गट्टु चिंकी को गर्मी महसूस होने लगी ये सुनकर नाना नानी के साथ सब लोग हसने लगे यह देखकर गट्टु चिंकी और ज्यादा कन्फ्यूज हो गए आप सब हस क्यों रहे हो? हमने कुछ गलत कहा क्या? ना बेटा, तुमने कुछ गलत नहीं कहा. छोटा सा गाउ है हमारा, हमारे पास एसी कैसे आएगा? लेकिन हमारे पास एक ऐसा एसी है, जो तुम्हारे शहर में किसी के पास नहीं. ये सुनकर गट्टू चिंकी चौक गए. ऐसा कौन सा एसी है आपके पास? कुदरत का एसी, गाउ में कुदरत की दया से काफी सारे पेड़ पौधे और हर्याली है, जिसकी वज़ा से रात भर ठंडी हवा बहती है. हम घर के अंदर नहीं, ऊपर छट पर खुले आस्मान में सोएंगे, और कुदरती एसी का मजा लेंगे. ये सुनकर तो गट्टू चिंकी एक दम से जूम उठे, फिर मामा जी और मामी जी ने मिलकर छट पर गद्दे बिचाए और सब सेट हो गया. नानी, मैं आपके पास सोँगी, और मैं भी. अहां, अहां, तुम दोनों मेरे पास सोजाओ, आओ, सोजाओ. फिर क्या, खुले आस्मान के नीचे ठंडी हवा में गट्टू चिंकी नानी के पास सोगए, और नानी से कहानिया सुनते सुनते दोनों को मेठी मेठी प्यारी प्यारी नीन्द आ गई. कि मेरे प्यारी आसी सुनते सुनते दोनों को मेरे प्यारी आसी सावए, और नानी से कहान आसी सह जब दोनों को मेरे खुले आसी पास से कहानिया।.